तो है गाइस वेल्कम बैक और जीगे एलेक्टिवर चैनल तो आज मैं आपके लिए लिया है एक एक साइड का सोलर चार्जर कंट्रोलर और सबसे पहली बात अगर आप चैनल पर नहीं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो आज मैं इसकी अन्बोक ब्लेड की मदद से तो यह हमारा खुल गया है और इसके अंदर देखते हैं क्या नहीं करता है तो पैकिंग तो अच्छी है और इसकी प्राइस दोस्तों मैं बता जूँ लेकिन सबसे पहले इसके अंदर इसके लिए हाउट इंस्टॉल एक्साइड वैट्रिक के मेंडू शारजर की मेन्यू की से इंस्टॉल कैसे रहें और कैसे चलाए इसमें हमें एक और बिल मिलता है जो कि कंपनी की तरफ से एकसाइड की मैनुफेक्ट्रिक्स की तरफ से की इसकी क्या प्वॉलिफिकाज अनसार दोस्तों यह काम कीची है इसको आपको बात में में step by steps का मतलब और बताओंगा कि यह क्यों देना करें यह दो इस तो काम की चीज़ है तो सीधा चलते हैं हम अपने subject पर जो कि है में रहतों में तो आपको इसकी पैकिंग दिख रही होगी जबर्दस्त पैकिंग में आया था कि इसी टैबिज में आऊ तो यह अमने खोल लिया और इस पैकिंग के अंतर एको पैकिंग फिर आते हमारा एक साइड का डिपा तो सबसे पहले मैं निखाओ तो इसमें सपने subject और यह खाजर दबा एक साइड सोलर चार्जर कंट्रोल बादर से चोईश वो दस एंपिर का है यह मैंने यह ओनलाइन पर सेज़ किया 390 रुपे का दोस्तों तो डबत दू रखते हैं साइड में और टीन इंड़ कर दिए हुआ है एक और में इसको आपको अंदर से खोल के दिखावंगा कि क्या इसकी अंदर है क्या नहीं है और लोट लोडों के लिए बैटरी लोग है ऑफ सोलर चार्ज़र के लिए सोलर का पॉजीटिव यह बैटरी का पोजीटिव दोस्ते तर लोड का कि सब से में नेगटिव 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 इस तरह के सिस्किया में इंस्टॉलेशन करने जो की बहुत एजी एंट सिंपल है प्लास्टिक की बोड़ी है इसे मेंटेनेंस की जबत भी नहीं है एक बर लगा दो तो क्वालिटी तो इसकी थीग है अच्छी है अब चलाने पर पता लगेगा कि इसकी क्या क्वालिटी बेस्ट है तो पहले में से आपको खोल के दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या है क्योंकि अभी खड़ा वो जैसे यह मैं इसको वापिस तो करने वाला हूं तो मैं इसको आपको खोल के दिखा देता हूं कि इसके अंदर क्या क्या करेंच के इस만 बिसके अंदर दोस्तों लिले तो नहीं होगी क्योंकि इसके अंदर काई सी होगी जिए कॉल्प करा दोस्ते कि होती है कुछ इस तरह की इस ही आपको दिख रहा होता है और यह स्विच इसकी कउश सेटिंग बिदने के लिए हमें पिन यहां पर मिल जाती है इनको हम नहीं चड़ेंगे कि हमें कोई सेटिंग ने बदल लिए और इसमें तीन मोस्पेट लगे हैं विल्ड क्वालिटी प्लेट की अच्छी है और दोस्तों यह जो इसके ओन ओफ है डे नाइट अगर यह डे की तरफ उपर रहेंगे तो इसमें का लोड दिन में काम नहीं करेंगा और दोस्तों मुझे इसमें एक बेल्ट बात यह लगी कि इसकी जो आइस यह टेप से चिपकी हुई है मतलब हीट सिंग वाली टेप होती है उससे चिपकी है ना ही किसी की स्कूरू से और मैं इसमें बैटरी कनेक्ट करके आपको दिखात से और दूस्तों फिर एक और बात चैनल पर दो चैनल को संप्कृ स्क्राइब करें और वीडियो को लाइक दो जरूरकर तो हुआक तो मैं शीमिश लागा दो बात करता मैं एंप aur D की कि जीए दो सुछे है दो तो इसका पता हमें उस मेन्यू में से ही पता लगेगा जो नीची की तरफ रहेंगे तो इसका लोड दिन में काम नहीं करेगा यानि चार्जी के समय आप इससे लोड नहीं ले सकते हो इसलिए यह हमेशा उपर की तरफ रहने चाहिए तो मैं इसके बैटरी का पोजिटिव में पोजिटिव लगाते हूं कुछ इस तरह कि नेगिटिव में नेगिटिव तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा एस प्रीवी चार्जिंग जल गी जब और चार्जिंग यह इसकी सेटिंग है पहले वह जलेगी फिर उपर वाली जलेगी कि तो लोड ओन अब दोस्तों कुछ यूर्ज को लग रहा होगा कि ओवरलोड क्यू जला है तो दोस्तों जब यह ओवर लोड होगा तो यह लाइप बारवर बंद चालू यानि ब्लिंकिंग करेंगी और जब इस पे सिर्फ लोड होगा या लोड नहीं भी होगा यानि यह बंद ट्री आनि ब्लू करेंगी लेकिन जब ओवरलोड होगा तो यह लिदिग ब्लिंकिंग करेगी और लोट लेट जलेगी और चार्जिंग पर SPV charging तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा हमारे Red LED glow कर जिये. और Red LED glow करता है. नचेका सब्सक्रामारे तो वेके एक 15 चारज़े नियुक्त होड़े. लोड पर समर्फित तो ऐन्चेक हटाए. और ग्रीन एलेडी हमारी ग्लो कर दिए लोड गे तो दोस्तों ये सही में वर्क कर रहा है तो कैसी लगी वीडियो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब परें